नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग आर्यन, आप लोग देख रहे हैं Pomtoy Anurag यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज का वीडियो बड़ा ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखलाऊंगा पोमेरेनियन डॉग के बारे में और उसका जेन्युइन प्राइस भी दिखाऊंगा, ताकि आप लोग डिसाइड कर पाओ कि आपको कौन सा डॉग चाहिए। दोस्तों मार्केट में आप लोग बहुत बार ट्राई किए होंगे डॉग खरीदने के लिए, तो आपको काफ़ी महंगा महंगा भी डॉग मिलता होगा और कभी सस्ता भी मिलता होगा, तो सही प्राइस आप लोगों को नहीं मिलता होगा, जिसके वजह से आप लोग ना ही डिसाइड कर पा रहे हो और ना ही डॉग खरीद पा रहे हो। तो दोस्तों आज का वीडियो बड़ा ही इंपॉर्टेंट होगा। इस वीडियो में मैं आपको सही डॉग दिखाऊंगा और उसका जेन्युइन प्राइस भी दिखाऊंगा, ताकि आप लोग डिसाइड कर पाओ कि आपको कौन सा। तो दोस्तों ये वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले सस्ते डॉग के बारे में दिखलाऊंगा, फिर धीरे धीरे महंगे डॉग के बारे में भी आपको दिखलाऊंगा। दोस्तों आप लोग सस्ता डॉग तो देखिए ही देखिए और धीरे धीरे आप महंगे डॉग को भी देखिए, ताकि आप लोग डिसाइड कर पाओ कि कौन सा बढ़िया है। दोस्तों आप लोग एक बार ज़्यादा प्राइस लगा दो, लेकिन बढ़िया डॉग ही खरीदो। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले मैं आपको सबसे सस्ता डॉग दिखाता हूँ। दोस्तों ये जो आप अभी आप डॉग देख रहे हो, ये इंडियन स्पिट्ज ब्रीड का डॉग है। दुनिया का सबसे सस्ता ब्रीड यही होता है। दोस्तों अगर आप मार्केट में ट्राई करोगे तो ये ब्रीड आपको 2000 से लेकर के 7000 के आसपास का मिलेगा। दोस्तों कहाँ पे 2000 का मिलेगा और कहाँ पे 7000 का मिलेगा ये भी मैं आपको दिखलाना चाहता हूँ, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो 2000 के डॉग को 7000 में सेल कर रहे हैं, जो कि बहुत ही गलत है। हमेशा डॉग के क्वालिटी के अकॉर्डिंग, उसके मेंटेनेंस के अकॉर्डिंग ही प्राइस लेना चाहिए। लेकिन मार्केट में कुछ ऐसे लोग हैं जो कि मेंटेनेंस बहुत ही लो करते हैं, लेकिन प्राइस बहुत ही ज़्यादा हाई लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपको अभी डॉग दिखाई पड़ रहा है, ये भी वही इंडियन स्पिट्ज डॉग का ब्रीड है जो ये है। मेरे पास भी यही ब्रीड है, जिसका नाम काजू और स्वीटी है, आपको पता है, और साथ ही साथ टॉमी भी है और स्कूबी भी है। तो दोस्तों दोनों सेम ही ब्रीड है, लेकिन इसका जो बाल है और इसके जो पहले वाले ऑनर थे वो सही तरीके से मेंटेनेंस नहीं किए, जिसके वजह से ये दिखने में ऐसा लग रहा है। दोस्तों इसका बाल कम है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको कम प्यार करेगा, ये भी उतना ही प्यार करेगा बड़ा बाल वाला डॉग करता है, और जितना कि जर्मन शेफर्ड करता है या फिर कोई और ब्रीड करता है, सारे डॉग आपको उतना ही प्यार करेंगे, लेकिन सिर्फ दिखावे में फ़र्क हो जाता है। तो दोस्तों इस टाइप का डॉग यदि आप मार्केट में खोजने के लिए जाते हो तो आपको 2000 रुपये के आसपास का मिलेगा, या फिर 3000 भी आप लोग कह सकते हो। अब दोस्तों इससे हल्का सा ज़्यादा क्वालिटी का डॉग आप लोग देखोगे सेम ब्रीड में ही, इंडियन स्पिट्ज में ही, तो ये आपको 3 से 4000 में या फिर 5000 में भी मिल सकता है।
दोस्तों मेरा अगर आप लोग मानो तो दो हज़ार रुपया अगर वो दो हज़ार का मिलता है तो आप लोग दो हज़ार और लगा करके चार हज़ार में आप लोग ये डॉग ही खरीदिए, क्योंकि आप लोग बार बार तो पैसे लगाओगे नहीं डॉग पे, तो एक बार ही आप लगा करके थोड़ा सा अच्छा डॉग खरीदिए। अब दोस्तों मैं आपको दिखलाने वाला हूँ इस टाइप का डॉग। दोस्तों यहाँ पर जो आपको डॉग दिखाई पड़ रहा है ये मेरे पास डॉग है, इसका नाम काजू और स्वीटी है।
ये दोनों भी इंडियन स्पिट्ज ब्रीड का ही डॉग है। दोस्तों यदि इसका मार्केट में प्राइस आप लोग पता करोगे तो लगभग पाँच से छः हज़ार रुपया में आपको मिल जाएगा। दोस्तों आप लोग दो चार हज़ार रुपये का डॉग खरीदते हो, अगर इंडियन स्पिट्ज खरीदना चाहते हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग पाँच हज़ार का बजट रखिए। एक दो हज़ार ऊपर नीचे हो जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बट आप लोग पाँच हज़ार का बजट बना करके चलिए। दोस्तों ये जो आपको डॉग यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, इस टाइप का डॉग यदि आप लोग मार्केट में खरीदते हो तो आपको पाँच हज़ार रुपये के आसपास का मिल जाएगा। और दोस्तों यदि आप लोग बिहार में कहीं से भी हो या फिर पटना, किशनगंज, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, बेगूसराय, समस्तीपुर, कहीं से भी आप लोग हो, तो ये डॉग पाँच से छः हज़ार रुपया में मिल सकता है और जब चाहो तब आप लोग को मिल सकता है। और इस क्वालिटी का डॉग मिलेगा, एकदम बेस्ट क्वालिटी। एक बार जब ले लोगे तो मन खुश हो जाएगा। दोस्तों जिनको भी इस टाइप का डॉग चाहिए मैं आपको बतला दूंगा कि आप लोग को कहां से खरीदना है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अब दोस्तों मैं आपको बतलाने वाला हूं थोड़ा सा महंगा कॉस्ट का डॉग, ठीक है। दोस्तों यहां पर जो आपको पिक्चर दिखाई पड़ रहा है, इस टाइप के डॉग को Culture pom बोलते हैं। दोस्तों Culture pom दिखने में काफी स्वीट लगता है, काफी अच्छा डॉग लगता है और इसका जो साइज होता है वो भी काफी छोटा होता है। दोस्तों यहाँ पर जो आपको डॉग दिखाई पड़ रहा है ये भी Culture pom ही है, लेकिन इसका स्टार्टिंग में देखने में ये ऐसा है, लेकिन बाद में काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। दोस्तों इसका यदि मार्केट में अभी प्राइस पता किया जाए तो अराउंड सात हज़ार, आठ हज़ार या फिर नौ हज़ार में भी आपको मिल जाएगा। अब दोस्तों थोड़ा सा हाई क्वालिटी में आप लोग देखोगे तो ये भी Culture pom ही है, जो कि मेरे एक फ्रेंड के पास था, मैंने आपको बतलाया था। दोस्तों इस टाइप का डॉग यदि आप लोग मार्केट में पता करते हो तो अराउंड बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार में आपको मिल जाएगा। और दोस्तों ये थोड़ा बड़ा होकर के ऐसा दिखेगा और, और भी अच्छे तरीके से जब बड़ा हो जाएगा तो ऐसा दिखेगा, बहुत ही मस्त दिखने में लगता है। दोस्तों ये मेरे एक फ्रेंड के पास था, आप लोगों को पता होगा ठाकुर कैनल, उसका भी चैनल है। लेकिन दोस्तों ये डॉग अराउंड आपको पंद्रह हज़ार का मिलेगा। लेकिन दोस्तों यदि आप लोग Culture pom भी थोड़ा सा हाई क्वालिटी में लेना चाहते हो, यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि कितने मस्त क्वालिटी का Culture pom है, कितना ज़्यादा प्यारा डॉग है। दोस्तों यदि इसका प्राइस पता किया जाए तो मार्केट में अराउंड सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार के आसपास का मिलेगा। ये अपने ही फैमिली के एक सब्सक्राइबर हैं जो कि दुबई में रहते हैं, उन्होंने सत्तर हज़ार रुपया में वहाँ पे खरीदा था।
और इंडिया में यदि बात किया जाए तो थोड़ा सा कम में आपको मिल जाएगा, अराउंड चालीस हज़ार पचास हज़ार के आसपास का इस क्वालिटी का Culture pom आपको मिल जाएगा। और मे बी कि आपको कम में भी मिल जाए, ये सेलर पे डिपेंड करता है। अब दोस्तों मैं आपको बतलाने वाला हूँ Toy pom के बारे में। ये जो ब्रीड है काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली आता है। दोस्तों यहाँ पर जो आप लोग डॉग देख रहे हो कितना प्यारा सा, कितना क्यूट सा डॉग है। दोस्तों ये एक Toy pom ब्रीड का डॉग है और इसका प्राइस यदि आप लोग मार्केट में पता करोगे तो अराउंड तीस हज़ार से स्टार्टिंग ही होता है। दोस्तों इसमें भी काफ़ी हैवी हैवी क्वालिटी के डॉग आते हैं। उतने अच्छे हैवी क्वालिटी के डॉग के पिक्चर मेरे पास अवेलेबल नहीं है, तो आप लोग सोच सकते हो कि कितना मुश्किल से आप लोग डॉग खरीद पाओगे एक Toy pom का डॉग। और दोस्तों यदि आप लोग Toy pom हैवी क्वालिटी में खरीदना चाहते हो तो उसका प्राइस आप लोग को काफ़ी ज़्यादा हाई रखना पड़ेगा, दो लाख ढाई लाख भी आपको रखना पड़ सकता है। ये डिपेंड करता है कि उसके मदर फादर मतलब पेडिग्री कैसा है और उसको मेंटेनेंस कैसा मिल रहा है, इस पे भी प्राइस का डिपेंड करता है। दोस्तों चलिए अब मैं आप लोगों को बतलाऊंगा कि आप लोग कहां से परचेज कर सकते हो। दोस्तों यदि आप लोग बिहार से हो तो ही केवल अवेलेबल हो पाएगा, बाहर के लोगों के लिए अभी अवेलेबल नहीं हो पाएगा, ठीक है। और दोस्तों साथ ही साथ आप लोग ये भी कमेंट कर दीजिए कि आप लोग कहाँ कहाँ से हो, ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी मैं वीडियो बनाऊँ तो कोशिश करूँ कि उस लोकेशन के लिए वीडियो बनाऊँ और उस लोकेशन में उनको डॉग मिल पाए। दोस्तों अगर आप लोगों ने डिसाइड नहीं कर पाया है कि आप लोगों को कौन सा डॉग चाहिए तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग एक इंडियन स्पिट्ज ब्रीड का डॉग लीजिए यदि आपका बजट पाँच हज़ार के आसपास का है तो। दोस्तों इस ब्रीड का ये क्वालिटी है कि ये साइज में Culture pom और Toy pom से थोड़ा सा बड़ा होता है, जिसकी वजह से आप कहीं खेलने जाते हो, घर के बाहर घूमने जाते हो तो एक केयर करने में जो सपोर्ट चाहिए वो हल्का सा कम लगता है। और साथ ही साथ जो इसका आवाज़ होता है काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, काफ़ी लाउड होता है, जिसकी वजह से आपके घर में चोर वगैरह आने वाले हैं तो वो पहले ही सतर्क हो जाएगा और आप लोगों को अलर्ट कर देगा कि आपके घर में कोई एक्टिविटी होने वाला है। तो दोस्तों यदि आप लोगों को ऐसा डॉग चाहिए, एक इंडियन स्पिट्ज ब्रीड का हो, दिखने में भी ऐसा हो, काफ़ी शानदार हो, तो आप लोग हमारे Facebook पेज या फिर हमारे Instagram पेज को लाइक कर दीजिए। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को जल्द ही अपडेट कर दिया जाएगा, यदि पपीज आते हैं तो लगभग 20 से 25 दिन लग सकता है। इसलिए जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं आप लोग हमारे Instagram पेज और Facebook पेज को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोग वहाँ पे जाइए क्योंकि लिमिटेड क्वांटिटी में होगा, इसलिए ख़त्म भी जल्दी हो जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोस आपको मिलती रहे और सारी अपडेट्स आपको मिलती रहे। उसके लिए आपको नीचे सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा इसी तरीके के रेड में, और बाद में बेल के आइकन को भी दबा दीजिएगा।
दोस्तों आज के वीडियो का हमारा एम है 4000 लाइक्स का। और दोस्तों आप लोग कमेंट करो कि आपको कौन सा डॉग पसंद है और आपके आसपास कितने में मिल जाता है, और क्या आपके आसपास Culture pom डॉग मिलता है फिर नहीं मिलता है, कितने में मिलता है। दोस्तों हम लोग मिलते रहेंगे बहुत सारे वीडियोस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।